क्या आप जानते हैं नंबर 9 का रहस्य क्या है और उसका महाभारत के साथ क्या कनेक्शन है? पांडव और कौरव सेना के बीच हुए कुरुक्षेत्र के युद्ध को सबसे बड़ा युद्ध माना जाता है। इस लड़ाई में और कहे तो पूरे महाभारत में कुछ ऐसे रहस्य छुपे हैं कि एक ऐसा फैक्ट है जो जान के आप सोचते ही रह जाएंगे। वो है नंबर 9 का। महाभारत की लड़ाई 18 दिनों तक चली, जिसका टोटल करे एक प्लस आठ तो नौ होता है। भगवत गीता में कितने अध्याय हैं? 18, जिसका टोटल भी 9 ही होता है। और महाभारत में भी कुल 18 पर्व थे। अब युद्ध की ओर नजर करें, कौरवों के पास 11 अक्षौहिणी सेना थी, जबकि पांडवों के पास 7। अगर हम 7 और 11 को जोड़े तो टोटल होता है 9। इस युद्ध में शामिल रथों और हाथी की संख्या 21,870, जिसका टोटल भी 9। घुड़सवारों की संख्या 65,610, जिसका टोटल भी 9। इस युद्ध में भाग लेने वाली कुल पैदल सेना 1,09,350, जिसका टोटल भी 9। इन्फेंट्री में लोगों की संख्या थी 19,68,300। घुड़सवार सेना में लड़ने वालों की संख्या 11,80,980। इन सबका टोटल 9। हाथियों के साथ लोगों की संख्या 7,87,320। रथों में सम्मिलित व्यक्तियों की संख्या भी 7,87,320 थी, जो टोटल 9 होता है। युद्ध में भाग लेने वाले लोगों की कुल संख्या 47,23,920, जिसका आप टोटल करें तो भी 9 ही होता है। भारतीय ग्रंथों के अनुसार 9 नंबर ब्रह्म को रिप्रेजेंट करता है। ब्रह्म का अर्थ है विस्तार करना। दिव्य पाठ एकोहम बहुश्यम के अनुसार मैं एक हूँ, मैं अनेक बनने की इच्छा रखता हूँ। इतना सब होने पर भी ब्रह्म वही है। तो फिर इसका नंबर 9 के साथ क्या कनेक्शन है? तो when you multiply 9, total always remains 9, चाहे वो 18, 27, 36, 45, 72 and it goes on. मैं एक मतलब 9, अनेक बनने की इच्छा रखता हूँ मतलब 18, 27, 36 एक्सेट्रा। इतना सब कुछ होने पर भी मैं वही रहूंगा, मतलब नंबर 9 ही रहूंगा। और हाँ, इसके अलावा हमारी भारतीय संस्कृति में और कोई 9 का कनेक्शन है जो आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। और ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए मेरी चैनल Swetalogy के साथ जुड़े रहें।